SSC CHSL के ऑनलाइन फॉर्म जो है वो फिल होना स्टार्ट हो गए हैं। तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपना कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल यानी सीएचएसएल का ऑनलाइन फॉर्म जो है वो फिल कैसे करोगे। जैसे कि देख सकते हो पोर्टल पे भी नोटिफिकेशन आ गया है। आज से जो है वो आप SSC CHSL का फॉर्म फिल कर सकते हो। इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो टेन प्लस टू रहने वाली है और आपका जो लास्ट डेट रहेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन का वो चार एक दो हज़ार तेईस को रहेगा। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप SSC CHSL का ऑनलाइन फॉर्म फिल कैसे करोगे। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा एसएससी। एसएससी सर्च करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। तो आपको एसएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन कर देना है। उसके बाद अगर आप ऑलरेडी यूज़र हैं तो आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना होगा। कैप्चा डालने के बाद आपको लॉगिन कर देना है। अगर आपको अपना पासवर्ड जो है वो भूल गया है तो आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट जो है वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद अगर आपको अपनी ईमेल आईडी याद है तो आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है, या अगर आपको अपना मोबाइल नंबर याद है तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको वो ओटीपी वेरीफाई करना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आप जो है वो सक्सेसफुली फॉरगेट कर दोगे अपने पासवर्ड को। आप न्यू कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे न्यू यूज़र रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। न्यू यूज़र रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बता रहा है do you have आधार, तो आपको यहाँ पे यस कर देना अगर आपके पास आधार नंबर है। यस करने के बाद यहाँ पे आपको फिल करना है अपना आधार नंबर। उसके बाद यहाँ से आपको अपना आधार नंबर जो है वो वेरीफाई करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नेम फिल करना है। ये ओनली फॉर उन कैंडिडेट्स के लिए है जो न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे फादर नेम फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना मदर नेम फिल करना है। उसके बाद यहाँ से आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद <clears throat> यहाँ से आपको मैट्रिकुलेशन जो टेंथ क्लास की एग्जामिनेशन डिटेल्स है वो फिल करनी होगी। यहाँ से आपको अपना बोर्ड सेलेक्ट कर देना है। आपने स्टेट बोर्ड, सीबीएसई, जिस भी बोर्ड से आपने टेंथ की होगी तो आपको वो डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे टेंथ का रोल नंबर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ईयर ऑफ पासिंग फिल करना है। उसके बाद यहाँ से आपको जेंडर सेलेक्ट कर देना है।
जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपनी लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। आपने टेंथ पास किया है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपको एंटर करनी होगी। ट्वेल्थ पास किया है, जो भी आपने डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन होगी वो आपको यहाँ पे एंटर कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद यहाँ से आपको अपना ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी यूटी सेलेक्ट कर देनी है या स्टेट जो भी। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी एडिशनल कंटेक्ट डिटेल्स फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन फिल करनी है। डिक्लेरेशन फिल करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको वो ओटीपी एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम यानी रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे। उसके बाद अगर आपको कोई रजिस्ट्रेशन में गलती लगी है तो आप यहाँ से अपनी जो रजिस्ट्रेशन है वो मॉडिफाई कर सकते हो। उसके बाद आपको यानी आप देख सकते हो यहाँ पे combined higher secondary ten plus two level examination 2022, तो यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन अप्लाई का ऑप्शन है वो आ गया है। तो आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो नेम है वो आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है अपना एग्जामिनेशन सेंटर। आप फर्स्ट एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो कहाँ रखना चाहते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सेकंड एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर नज़दीक पड़ता है तो आपको वही मैं गाइड करूँगा सिलेक्ट करना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मीडियम जो टाइपिंग टेस्ट है वो इंग्लिश में रखना चाहते हो, हिंदी में रखना चाहते हो, तो आपको वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई करना है अपना जो टाइपिंग टेस्ट है। उसके बाद आपको बता रहा है whether ten plus two standard pass in science stream. अगर आपने साइंस स्ट्रीम में पास किया है विद मैथमेटिक्स के साथ तो आपको यहाँ पे यस कर देना, अगर नहीं किया है तो आप यहाँ से नो भी कर सकते हो। उसके बाद आपको बता रहा है आप एक्स सर्विसमैन हो तो आपको यस करना है, अगर नहीं हो तो आपको नो कर देना है। उसके बाद नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको बता रहा है आप अगर एज रिलैक्सेशन में आ रहे हो तो आपको यहाँ पे यस करना है, अगर आप एज रिलैक्सेशन में नहीं आ रहे हो तो आपको यहाँ पे नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यानी आपकी जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन होगी, ग्रेजुएशन, बीए, बीएससी, बीएड जो भी होगी तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है यानी टेन प्लस टू जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको स्टेटस यहाँ पे सिलेक्ट कर देना, आपने पास कर दिया है या आप अपीयरिंग में हो। उसके बाद आपका यहाँ पे रोल नंबर आपको सिलेक्ट कर देना है। रोल नंबर सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो स्टेट है वो सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपका जो भी बोर्ड होगा वो आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना टेन प्लस टू का जो रोल नंबर है वो फिल करना है। उसके बाद परसेंटेज, अगर आपका रिजल्ट जो है वो सीजीपीए में आया है तो आपको यहाँ पे सीजीपीए अपना डाल देना है। उसके बाद बता रहा है कि आप अगर कोई जॉब कर रहे हो तो आपको यहाँ पे येस कर देना, अगर नहीं कर रहे हो तो नो कर देना। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ सेलेक्ट कर देना। आपका जो फोटोग्राफ साइज रहेगा वो 20 केबी से लेके 50 केबी तक रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी सिग्नेचर अपलोड करनी है। आपका जो सिग्नेचर साइज है वो 10 केबी से लेके 20 केबी तक रहेगा। आपका जो फॉर्मेट है वो जेपीईजी यानी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ, आपके फोटोग्राफ पे जो है वो डेट मेंशन होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आपका जो SSC CHSL का फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं एडवाइस दूंगा, क्लियर फोटोग्राफ और क्लियर सिग्नेचर अपलोड करना, ताकि आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हो जाए। अदरवाइज अगर आप क्लियर सिग्नेचर या फोटोग्राफ अपलोड नहीं करते हो या फोटोग्राफ पे डेट मेंशन नहीं करते हो तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने फोटोग्राफ पे जो आपने डेट लिखी है वो 6 सितंबर के बाद की होनी चाहिए, यानी आप अगर 6 सितंबर से पहले की डेट डालते हो फोटोग्राफ पे तो आपका फॉर्म तब भी रिजेक्ट हो सकता है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये यस सेलेक्ट कर देना है, यानी आपका जो फोटोग्राफ है वो जो आपका जो फोटोग्राफ है वो डेट इस पे मेंशन 6 सितंबर की बात की है तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद उसके बाद आपको यहाँ।